नमस्कार, मेरा नाम है शिवम कुमार लोटस फे और मैं आज आपको एक्स्प्लीन करने वाला हूँ यह एक महिला के मनुभाव और उसके चित्त कुदर शादी एक अनूठी पोयम है जिसे लिखा है कमला दास जी ने इस पोयम का टोन आटो बायग्रफिकल है यानि जब हम इसका विदा को पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है हम कमला दास जी की आत्मक अधा पढ़ रहे हैं सबसे पहले हम इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे संशाइन संशाइन को हिंदी में सूर्य प्रभा या सूर्य की चमक कहा जाता है और कैट का मतलब होता है बिल्ली तो इस लेसन के टाइटल का मीनिंग होगा सूर्य प्रभा बिल्ली या फिर सूर्य की चमक के समान बिल्ली अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर जहां पर मैं आपको ये पोएम बेहत सरल वह आसान शब्दों में एक्स्प्लेन करूँगा टेक्स्ट रीट करने से पहले हम कुछ डिफिकल्ट वर्ड देखेंगे रूतलेस का मतलब होता है निर्दई या फिर बेदर्द और सिनिक शब्द का मतलब होता है निंदक उन्होंने उसके साथ ऐसा किया कमला दास जी पहली लाइन में किनी लोगों के बारे में बात कर रही है वे कहती हैं कि उन लोगों ने ये लोग कौन है और कमलादास जी किन लोगों के बारे में बात कर रही है और उन लोगों ने उसके साथ ऐसा क्या किया है जिसकी यहां पे बात हो रही है जब हम इस पोयम को आगे पढ़ेंगे तब हम इसकी परत दरपरत समझेंगे कि किन लोग बात हो रही है The man who knew her The man she loved Who loved her not enough पोईटेस कहती है कि वह उस आदमी को जानती है और उसे बे इंतहा प्यार करती है लेकिन बदले में वह आदमी उन्हें इतना प्यार नहीं करता Being selfish and a coward इन शब्दु के जरीये उस आदमी की qualities मालुम पड़ती है कि वह आदमी डरपोख है, वह आदमी मतलबी है The husband who neither loved nor used her अब in-line के जरीए ये clear होता है कि वह आदमी कौन है वह आदमी औरत का पती है जिसके बारे में अब तक बात हो रही थी वह आदमी ना तो महिला को प्यार करता है और ना ही उसका इस्तमाल करता है But was a ruthless watcher and the band of cynics वह आदमी बस बेदर्द व्यक्ती की तरह उसे देखता रहता है और poetess उसे band of cynics कहती है cynics का मतलब होता है निंदक व्यक्ती cynics का मतलब होता है वह आदमी जो किसी भी चीज़ में खुश नहीं होता और वह व्यक्ती हमेशा निंदा करता रहता है लेखी का ये बताती है कि वे जीवन से खुश नहीं है क्योंकि उन्हें अपने पती से प्यार नहीं मिल रहा है और प्यार की बज़ाए वह तो एक मतलबी और डर्पो का आदमी है जो एक बेदर्द इंसान की तरह सिर्फ उन्हें देखता रहता है लेखी का कि शायद ये ख्वायश है कि वह उनके पती के लिए कुछ काम करे और उनके काम आ सके लेकिन उनका पती ना तो उन्हें किसी काम में लेना चाहता है और बलकि वह तो हर काम में कोई न कोई निंदा करता रहता है अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर clinging का मतलब होता है चपकना और sprouted का मतलब होता है अंकुरित होना महिला अब किसी और चीज का रुख करती है इस लाइन से हमें ये clear होता है कि महिला किसी extra marital affair में है यानि वो अपनी शादी शुदा संबंद के अलावा भी कोई संबंद रखती है और वो उनकी चाती से जाकर चिपकती है जिन चातियों पर अभी अभी बाल आये है इसका मतलब यह है कि जिन लड़कों से उनका संबंद है वो लड़के भी जवान है क्योंकि मर्दों को टीनेज के समय में चाती पर बाल आने लगते हैं उन बालों को पोईटेस ने कुछ इस तरीके से डिस्क्राइब किया है वह बाल इस तरह लगते हैं जैसे कोई बड़ा सा पतंगा हो अब आप इस फोटोग्राफ में एक मौद देख सकते हैं आप देख सकते हैं कि ये काफी बड़ा होता है और इसके पंक काफी बड़े-बड़े होते हैं बेसिकली ये मौत किसी अच्छी चीट की निशानी नहीं है अब आप इस द्रश्य को कुछ इस तरीके से मैजिन कीजिए कि किसी महिलक असर किसी मर्द की छाती पर हो वे ये कहते हैं कि उनकी च्छाती से कामोकता की और लालसा की महकाती है महिला उनके यंग लवर के साथ इसलिए समय बताती है कि वह भूलना चाहती है वह सब कुछ भूलना चाहती है और बदले में वे सबी लोग जिनके साथ महिला का संबन था वे ये कहते हैं कि वे प्यार नहीं कर सकते वे प्यार कर ही नहीं सकते क्योंकि प्यार करना उनके स्वभाव में ही नहीं है और वे बस इतना कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ सर्फ दयालू बनके रह सकता हूँ, सर्फ नर्म बनके रह सकता हूँ महिला अपने घर में अपने पती से खुश नहीं है, इसलिए बाहर प्यार को तलाशती है लेकिन जिन भी लोगों के साथ वा रहती है, वह उसे प्यार नहीं करते हैं, वह सरफ कामुकता को महत्व देते हैं, बलकि महिला को तो इमोशनल सपोर्ट की जरूरत है अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर वीपिंग शब्द का मतलब होता है रोना, और स्ट्रीक शब्द का मतलब होता है रेखा या फिर लकीर They let her slide from packs of sanity into a bed made of soft with tears sanity शब्द का मतलब होता है मानसिक संतुलन या फिर स्थिर बुद्धी पोईटेस इस लाइन में ये कहती है कि महिला ने जिन भी लोगों से प्रेम किया उन लोगों ने उसे stable यानि कि स्थिर नहीं होने दिया और वह हमेशा slide यानि कि फिसलती रही अगर आप एक healthy lifestyle चाहते हैं तो आपका स्थिर होना जरूरी है लेगिन पोईटेस ये कहती है कि वह महिला कभी भी स्थिर नहीं हो पाई और बार बार लोग उसे आसों से बने बिस्तर पर खीच लेते और शी ले देर वीपिंग फॉर स्लीप had lost its use वह बस बिस्तर पर रोती रहती क्योंकि उसके नींद खो चुकी थी और रहां निश्काम हो चुकी थी महिला कहती है कि वह आसुं के एक दिवाल बना कर उसमें खुद को बन कर लेना चाहती है क्योंकि जब आप बाहरी दुनिया से बहुत परेशान हो जाते हैं तब आप अपने अंदर कोई सोलीशन ढूंढते हैं और इसलिए आप दुनिया से खुद को काट लेना चाहते हैं और खुद को अलग कर देना चाहते हैं Her husband shut her in Every morning locked her in a room of books with a streak of sunshine lying near the door हर सुभे उनका पती उन्हें एक library में बंद करके जाता है Room of books का मतलब है library Room में बंद करके जाने का यहां पर literal मतलब नहीं है इसका मतलब ये है कि व्यक्ति सुबह से ही अपने काम पर चला जाता होगा और क्योंकि महिला को पढ़ने का बहुत शौक है इसलिए वह खुद को पूरे दिन एक लैबरेरी में बन करकर रखती होगी और उस रूम के डूर के करीब एक सूरी किरन एक संशाइन आती है अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर कमपनी का मतलब होता है साथ सूरी के किरनों को यानि कि शंशाइन को पोईटेस ने किसी बिल्ली के रूप में देखा है ये हो सकता है कि सूरी के किरने किसी बिल्ली के आकरती बना रही हो और इसलिए इस poem का title भी The Sunshine Cat दिया गया है Poetis का यह कहना है कि वह उस room में उस बिल्ली के साथ समय बिताती है But soon winter came and one day while locking her in He noticed that the cat of sunshine was only a line एक ऐसे ही दिन जब आदमी उसे lock कर कर जा रहा था तब उसने यह notice किया कि वह सूरी के किरने अब सर्फ एक line मातर बज़ गई थी क्योंकि यह सर्दियों के समय था और सर्दियों के समय में धूब बहुत कम आ पाती है इस line से हमें यह बात मालूम पढ़ती है कि महिला को किसी के साथ की बहुत जरुवत थी लेकिन फिर भी वह आदमी रोका नहीं और अपने रास्ते पर चला गया अब वहां पर सर्फ एक लकीर एक मोटी लकीर बज़ी हुई थी और जब शाम के समय व्यक्ति वापस उसे लेने आया तब तक महिला अदमरी हो चुके थी और वह किसी भी पुरुष के लिए किसी भी काम की नहीं बची थी अब शाम का समय हो गया था महिला ने दिन भर अकेले पन में गुजा रहा था और जब उसका आदमी जब उसका पदियों से लेने आया तब तक महा अदमरी हो चुकी थी यानि वह किसी vegetable state में चली गई थी यानि कि वह अपने आसपास की चीजों से बेखबर हो चुकी थी और वह किसी भी पुरुष के लिए कोई भी इस्तमाल के नहीं थी क्योंकि उसके अंदर कोई भी sexual desire नहीं बचा था दोस्तो ये था पूरी poem का explanation आशा करता हूँ आप कोई poem आसानी से समझ में आई होगी अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे subscribe कीजिए अपने आस पास सफाई बनाये रखें और एक पेड़ जरूर लगाएं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद